हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand live में। दोस्तों यहाँ पर असैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी बोकारो की तरफ से जिला स्वास्थ्य समिति बोकारो की तरफ से नियुक्ति संबंधित विज्ञापन जारी किया गया है। विभिन्न पदों पर नियुक्ति की जानी है, छोटे पद भी हैं और बड़े पद भी हैं। तो हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में इस विज्ञापन को देखने वाले हैं कि कौन कौन से पद के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है और आप यहाँ पर कैसे आवेदन कर सकते हैं, क्या क्राइटेरिया रखा गया है, सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर जानेंगे। तो अगर आप झारखंड लाइव चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स का वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में इस नोटिफिकेशन को, विज्ञापन को देखते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन अंतर्गत संविदा के आधार पर जिला स्वास्थ्य समिति के माध्यम से नियुक्ति संबंधित यहाँ पर विज्ञापन जारी किया गया है। आवेदन की अंतिम तिथि जो है यहाँ पर वो देख लीजिए तीस नौ दो हज़ार बीस रखा गया है। तो तीस सितंबर तक आप यहाँ पर आवेदन जमा कर सकते हैं निम्नलिखित पद के लिए। तो चलिए हम लोग यहाँ पर एक एक करके देख लेते हैं कि कौन-कौन से पद के लिए यहाँ पर जो है विज्ञापन जारी किया गया है। तो यहाँ पर पहले देख लीजिए कुछ बड़े पद हैं, नीचे कुछ जो है छोटे पद भी हैं। तो हम लोग पूरे पूरा जो है वो देखने वाले हैं। तो सबसे पहला पद जो है वो यहाँ पर देख लीजिए एनसीडी स्पेशलिस्ट के लिए है, जिसमें कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो MBBS degree from institution recognised by Medical Council of India. दो यहाँ पर पदों की वैकेंसी है, जिसमें कि जनरल के लिए एक सीट है, बीसी वन के लिए एक सीट है। सैलरी की बात करें तो तिरसठ हज़ार रुपये यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। अगला पद जो है वो मेडिकल ऑफिसर एसएनसीयू के लिए है। यहाँ पर इसेंशियल क्वालिफिकेशन जो रखा गया है यहाँ पर एमबीबीएस और equivalent degree from recognised institute by Medical Council of India. यहाँ पर तीन पदों की संख्या है, तीन सीटों की संख्या है, जिसमें जनरल के लिए दो सीटें हैं और बीसी वन के लिए यहाँ पर एक सीट है। कुल सैलरी की बात करें तो तिरसठ हज़ार रुपये यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। अगला पद जो है वो यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर के लिए है। यहाँ पर C H C N C D cell के लिए क्वालिफिकेशन जो रखा गया है वो यहाँ पर देख लीजिए MBBS degree from institution recognised by Medical Council of India. और यहाँ पर देख लीजिए सात सीटों की संख्या है यहाँ पर, जिसमें कि जनरल के लिए यहाँ पर तीन सीटें हैं, बीसी वन के लिए एक सीट है, एसटी के लिए एक सीट है, एससी के लिए एक सीट है, बीसी टू के लिए एक सीट है। सैलरी की बात करें तो तिरसठ हज़ार रुपये यहाँ पर सैलरी रखी गई है। अगला पद जो है वो चौथा नंबर यहाँ पर देख लीजिए मेडिकल ऑफिसर एनयूएचएम के अंतर्गत नियुक्ति की जानी है, जिसमें क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है यहाँ पर एमबीबीएस मांगा गया है क्वालिफिकेशन। और पदों की संख्या जो है यहाँ पर देख लीजिए कुल तीन पदों की संख्या है, जिसमें जनरल के लिए दो सीटें हैं, बीसी वन के लिए एक सीटें हैं। सैलरी की बात करें तो तिरसठ हज़ार रुपये यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। अगला पद जो है यहाँ पर देख लीजिए ANM के लिए है, तो NHM के अंतर्गत नियुक्ति की जानी है ANM की, जिसमें क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है ten plus two equivalent examination and should have completed ANM course from institution, ठीक है, recognised by government and approved by IANC। तो यहाँ पर टेन प्लस टू होना चाहिए और should have completed ANM course. और आप यहाँ पर अगर ANM कोर्स को यहाँ पर कर लिए हैं तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। कुल सीटों की संख्या जो है वो दस है, जिसमें जनरल कैटेगरी का यहाँ पर पाँच सीटें हैं और एससी कैटेगरी के लिए पाँच सीटें यहाँ पर रिजर्व है।
सैलरी की बात करें तो नौ हज़ार नौ सौ रुपया प्रति माह आपको यहाँ पर सैलरी दिया जाएगा। सारी जो नियुक्ति की जा रही है वो संविदा के आधार पर नियुक्ति की जा रही है, ये भी याद रखिएगा। और अगला पद जो है वो यहाँ पर देख लीजिए GNM के लिए है, GNM STAFF NURSE के लिए। तो क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेन प्लस टू और intermediate with three years of general nursing and midwifery training from recognised institution जो यहाँ पर आपका होना चाहिए, registered under Jharkhand nursing council. कुल पदों की संख्या की बात करें तो सत्ताईस यहाँ पर सीटों की संख्या है। तो क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है वो यहाँ पर देख लीजिए टेन प्लस टू मांगा गया है या फिर इंटरमीडिएट होना चाहिए आपका with three years of general nursing and midwifery training, ठीक है। तो इंटरमीडिएट के बाद आपका तीन साल का GNM का यहाँ पर आपका कोर्स होना चाहिए, ट्रेनिंग आपका यहाँ पर होना चाहिए। तो सत्ताईस सीटों में यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख लीजिए, जनरल के लिए बीस सीटें हैं, बी सी वन के लिए एक सीट है, एस सी के लिए एक सीट है, बी सी टू के लिए यहाँ पर पाँच सीटें हैं। सैलरी की बात करें तो चौदह हज़ार तीन सौ रुपये यहाँ पर आपको सैलरी दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद अगला पद जो है यहाँ पर देख लीजिए सात नंबर, वो है ब्लॉक डाटा मैनेजर के लिए, जिसमें कि यहाँ पर जैसा कि देख पा रहे हैं जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन, ठीक है। किसी भी संकाय में आप यहाँ पर स्नातक हैं तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं और कम से कम एक, एक साल का आपका यहाँ पर डिप्लोमा आपका कोर्स होना चाहिए, कम जो एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको यहाँ पर डी सी ए में आपको काम करने का, या फिर यहाँ पर post graduate diploma in computer application होना चाहिए, O level from recognised institute, या फिर I T I, I T D R और बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन है, B S C I T, B S C computer science, ये सब अगर क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर आपकी है तो आप आवेदन कर सकते हैं ब्लॉक डाटा मैनेजर के लिए। यहाँ पर दो सीटों की संख्या है, जिसमें कि जनरल के लिए एक सीट है और एसटी के लिए यहाँ पर एक सीट है। सैलरी की बात करें तो आठ हज़ार रुपये आपको यहाँ पर सैलरी दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगला पद जो है वो देख लीजिए Pharmacist के लिए है, जिसमें कि क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है वो यहाँ पर देख लीजिए diploma in pharmacy from recognise institute registered under Jharkhand state pharmacy council. यहाँ पर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो है वो आ, आपका ये होना चाहिए झारखंड स्टेट फार्मेसी काउंसिल से डिप्लोमा इन फार्मेसी होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर एमएस ऑफिस और इंटरनेट में कंप्यूटर में आपको प्रोफिशिएंसी होना चाहिए, अच्छे से आपको यहाँ पर वर्क करने आना चाहिए। पदों की संख्या की बात करें यहाँ पर सीटों की संख्या तो बारह है, जिसमें कि जनरल के लिए छः सीटें हैं, बी सी वन के लिए दो सीटें हैं, एस टी के लिए एक सीटें हैं और यहाँ पर जो है एस सी के लिए एक सीटें हैं और बी सी टू के लिए दो सीटें हैं। सैलरी की बात करें तो दस हज़ार चार सौ पचास रुपये आपको यहाँ पर सैलरी पर माह दिया जाएगा। अगला पद जो है वो यहाँ पर देख लीजिए न्यूट्रिशन काउंसलर के लिए है, जिसमें कि क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है वो यहाँ पर देख लीजिए मास्टर या फिर bachelor degree in food and nutrition home science, यहाँ पर ऑनर्स जो है वो पास होना चाहिए और एक या एक साल का यहाँ पर जो है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए हेल्थ में काम करने का, हेल्थ सेक्टर में काम करने का, बेसिक कंप्यूटर स्किल्स होनी चाहिए, those related to M S office. M S office में आपको यहाँ पर एम एस ऑफिस के कुछ बेसिक नॉलेज होनी चाहिए आपको और यहाँ पर good good data manager management skill होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर देख लीजिए जो फीमेल है उनको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा और जो लोकल लैंग्वेज में यहाँ पर प्रेफरेंस है बोलने में लिखने में उनको भी यहाँ पर जो है वो प्रेफरेंस दिया जाएगा। और ability to work in a team, ठीक है, टीम में काम करने की भी एबिलिटी होनी चाहिए। कुल सीटों की संख्या की बात करें तो तीन है, जिसमें जनरल के लिए एक सीट है, बी सी वन के लिए एक सीट है, बी सी टू के लिए एक सीट है। सैलरी की बात करें तो नौ हज़ार नौ सौ रुपये यहाँ पर आपको सैलरी दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए उम्र सीमा जो रखी गई है वो यहाँ पर चिकित्सा पदाधिकारी के लिए यहाँ पर जो रखा गया है वो जनरल ओबीसी एससी के लिए यहाँ पर जो मैक्सिमम रखा गया है वो सिक्सटी सेवन ईयर्स रखा गया है एक नौ दो हज़ार बीस को, ठीक है। जो कि डेट काउंट किया जाएगा आपका वो एक नौ दो हज़ार बीस से काउंट किया जाएगा। और चयन के लिए उम्र सीमा यहाँ पर देख लीजिए तो मिनिमम एज जो है यहाँ पर A N M G N M के लिए तो इक्कीस है और अधिकतम की बात करें तो जनरल के लिए पैंतीस है, ओबीसी के लिए सैंतीस वर्ष है और जो यहाँ पर फीमेल अनरिजर्व्ड है यहाँ पर तो उनकी अधिकतम सीमा जो रखी गई है उम्र सीमा वो अड़तीस साल रखी गई है। एस सी एस टी है यहाँ पर तो चालीस साल अधिकतम उम्र सीमा रखी गई है। वहीं pharmacist, block data manager, nutrition counsellor के लिए मिनिमम जो है यहाँ पर इक्कीस साल होनी चाहिए आपकी उम्र और अधिकतम की बात करें तो जनरल में यहाँ पर जो है वो पैंतालीस साल और ओबीसी में सैंतालीस साल और फीमेल अनरिजर्व में अड़तालीस साल और एस सी एस टी में पचास साल तक की उम्र सीमा रखी गई है। यहाँ पर कुछ शर्त दी गई है कि ये संविदा के आधार पर नियुक्ति की जा रही है यहाँ पर, ठीक है। और ये सभी जो है नियुक्ति समिति के द्वारा यहाँ पर की जाएगी और जो भी यहाँ पर सी जी ए पे सी जी पी स्कोर कार्ड प्रस्तुत करेंगे उनको यहाँ पर कन्वर्जन चार्ट जो है वो प्रस्तुत करना होगा, ठीक है। तो ये एक साल के लिए यहाँ पर संविदा के आधार पर नियुक्ति की जा रही है। उसके बाद आपको यहाँ पर एनुअल परफॉर्मेंस के आधार पर आगे फिर आपकी अवधि बढ़ाई जा सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट जो होंगे उनको आगे की आगे की यहाँ पर जो प्रक्रिया में है वो शामिल किया जाएगा। तो यहाँ पर आपका डायरेक्ट यहाँ पर सिलेक्शन हो रहा है, मतलब मार्क्स बेसिस पर आपका मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा और उसके बाद यहाँ पर जो है वो आ, कुछ स्किल टेस्ट होने होंगे तो वो आपकी होंगी और उसके बाद यहाँ पर जो है वो नियुक्ति होगी। तो चयन की प्रक्रिया यहाँ पर देख लीजिए, चयन की प्रक्रिया जो है यहाँ पर अभ्यर्थियों का चयन शैक्षणिक तकनीकी परीक्षाओं में प्राप्त प्राप्तांक एवं अनुभव अथवा या एक से अधिक जो लागू हो के आधार पर किया जाएगा, ठीक है। तो जो आपका मार्क्स है उसी के आधार पर आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। सभी उम्मीदवार निबंधित डाक स्पीड पोस्ट के द्वारा ही पत्र भेजना सुनिश्चित करेंगे। नियुक्ति पर जो यहाँ पर नियुक्ति प्रक्रिया में स्थानीय अभ्यर्थियों को यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। अंतिम रूप से तैयार की गई मेधा सूची सिविल सर्जन उपायुक्त कार्यालय में एक सप्ताह के लिए प्रकाशित की जाएगी। सूचना पट पर मेधा सूची का प्रकाशन होने के समाचार पत्र के माध्यम से दी जाएगी। तो आवेदन की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पर देख लीजिए कैसे आपको यहाँ पर आवेदन करना है। तो उपयुक्त योग्यता सह अर्हता रखने वाले उम्मीदवारों से निम्नांकित विहित प्रपत्र में आवश्यक अंक पत्रों की अभिप्रमाणित प्रति आरक्षण के दावा हेतु सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत आवासीय प्रमाण पत्र, ठीक है। तो आपको यहाँ पर मार्कशीट भेजना है, जो भी आपका क्वालिफिकेशन है वो। उसके बाद यहाँ पर अगर आप आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर आवासीय जाति प्रमाण पत्र आपको जो है आपको अटैच करना कंपलसरी होगा, ठीक है। और जन्म प्रमाण पत्र जो है मैट्रिकुलेशन प्रमाण पत्र यहाँ पर आपका देखा जाएगा। आवेदन पत्र के साथ यहाँ पर राजपत्रित पदाधिकारी से अभिप्रमाणित को पासपोर्ट साइज फोटो अटैच करते हुए तीस नौ दो हज़ार बीस तक आपको यहाँ पर कार्यालय में जमा करना है, ठीक है। तीस नौ दो हज़ार बीस तक आप यहाँ पर जमा कर सकते हैं। उसके बाद आपका यहाँ पर फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा।
किसी भी अन्य कार्यालय में आवेदन जमा करने पर उसका आवेदन स्वतः निरस्त कर दिया जाएगा। जो जो विभाग है वहीं पर आपको जमा करना है और भेजने का जो पता है वो यहाँ पर देख लीजिए। तो असैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी बोकारो के कार्यालय में जमा किया जा सकता है। ठीक है, लिफाफे के ऊपर आप यहाँ पर विज्ञापन संख्या लिख दीजिएगा, पर किस पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर किस जो पद का नाम क्या है वो लिख दीजिएगा। ठीक है, लिफाफे के ऊपर आपको ये मेंशन करना है। ठीक है, तो आप यहाँ पर फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, आप फॉर्म डाउनलोड कर लीजिएगा और इस पते पर अपना फॉर्म भरकर तीस नौ दो हज़ार बीस तक आप यहाँ पर जमा कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ इसमें सारी जानकारी जो है आपको मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई आपको जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सके और सारी जानकारी पा सकें।